तो hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो गाइस मैं आप लोगों के लिए आ गया हूँ एक मैच कवर करने जो कि खेला जाएगा हीरो इंडियन सुपर लीग का ओडिशा एफसी वर्सेस जमशेदपुर के बीच। सत्तावन मिनट के बाद वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया बिकॉज इस मैच के ऊपर मेरे को बहुत सर्च करना पड़ा है। मैं आपको सही बता दूँ क्योंकि भाई ये हीरो आई ए मेरे को दिखने में आसान मैच लग रहा था, लेकिन जब इसकी लाइनअप्स आई ना तो एक बार तो मतलब बहुत हैरानगी का मैच है ये। इसमें दो तीन बहुत अलग चीज़ें हुई हैं। तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 teams. Group का नाम देख लो, फटाफट आकर जुड़ो भाई, आपके भले के लिए ही है। अभी मैंने सुबह से कोई टीम नहीं दी, एक्चुअली यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन आ जा रहा है, but now internet is stable, तो मेरे को टेंशन नहीं हो रही। अब मैं आराम से आपको टीम भेज पाऊँगा। और करते हैं गाइस मैच कवर शुरू। तो ये हमारा जो मैच है, मतलब दिन का फर्स्ट फुटबॉल मैच, जो कि डेंजरस जाए मैं तो चाहता हूँ। और बात करूँ मैं इसमें जो टीम स्ट्रॉन्ग रहने वाली है वो है जमशेदपुर, बट OFC के भी गोल होने का चांस है, ये ज़रूरी नहीं कि क्लीन शीट लगे। तो बात करूँगा गोलकीपर की, पहला प्लेयर जो मैं लेने वाला हूँ वो है टी टीपी रहनेश। इसने पिछले मैच इसका जो हुआ था, मतलब इस टीम के साथ ना, एक्चुअली जमशेदपुर के साथ अभी तक इस टीम का मैच नहीं हुआ। जमशेदपुर का जो एक मैं आपको बता दूं, जमशेदपुर का एक मैच हुआ था OFC के साथ हुआ था। OFC के मुकाबले इसका जो मैच था आई थिंक गाइस वो था उनतीस नवंबर को। मैं बहुत कंफ्यूज हो गया था अभी। तो ये ना एक्चुअली क्या रहा था कि टी रहनेश उस वक्त सबकी टीम में था। एक्चुअली टी रहनेश काफ़ी माना हुआ गोलकीपर है, बट सेफ बहुत है। मैं आपको रियली बताऊँ, भले ये सत्रह पॉइंट दे, बीस दे या सौ पॉइंट दे, लेकिन सेफ बहुत है। आगे से बात करूँ डिफेंडर की, यहाँ से लूँगा जे ट्रैट को। जे ट्रैट आज के मैच में बहुत चल सकता है, क्योंकि जे ट्रैट का क्या रहा कि जब मैं आप जब इसका फर्स्ट मैच जमशेदपुर के साथ हुआ तो इस टीम ने विदाउट क्लीन शीट इस प्लेयर ने असिस्ट की थी, जबकि इसकी सिलेक्शन थी अड़तीस परसेंट। आगे से बात करूँ पी हार्टले की, तो पी हार्टले आज के मैच में कुछ कर सकता है, पिछले मैच में ये नहीं खेला था। एंड गाइज ये मैं अपनी टीम का सबसे नामी घामी और एस ईज के साथ, मतलब जो इसकी जिसकी दोस्ती है, जिसकी पार्टनरशिप जमती है वो यही है, और एस ईज ये रहा गाइस टॉप का प्लेयर ईज। आज के मैच में आप इसको कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। ये बंदा गोल करने में माहिर है, दिखने में डिफेंडर है बट करता है मिड फील्डिंग, और गोल होने के हैं सौ प्रतिशत चांस। और मैं आपको, अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो एक बार इस प्लेयर का रिकॉर्ड चेक कर लो, खुद पता चल जाएगा कि इसने अपने फुटबॉल करियर में कितने गोल्स कर रखे हैं। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है एल रेंटे। एल रेंटे ने पिछले मैच के अंदर मतलब काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दी, क्योंकि के बी एफ सी के सामने इस टीम ने मारी थी क्लीन शीट, जो कि एक बहुत खतरनाक बात है। बात करूंगा मिडफील्डर की, आज के मैच में बड़े बड़े प्लेयर नहीं खेल रहे, एक मोनरॉय नहीं खेल रहा, एक सी अलेक्जेंडर, तो मैं इनकी जगह लूंगा लेफ्ट हैंड साइड मिडफील्डर जिसका नाम है जेरी। जेरी वैसे जब भी कुछ करता था तो असिस्ट करता था ज़्यादातर, लेकिन आज के मैच में ये प्लेयर आपको तीस से चालीस पॉइंट तो बिना असिस्ट और बिना गोल के देने की क्षमता रखेगा। और ए लीमा की बात करूं, ए लीमा आज के मैच में लेफ्ट हैंड साइड खेलने वाला है। इतने बड़े बदलाव देखो यार, मोनरॉय के बदले लीमा और सी अलेक्जेंडर के बदले इन्होंने भेज दिया जेरी को, मतलब क्या सोच के, पर जेरी तो माना हुआ प्लेयर है, लेकिन ए लीमा को क्या सोच के भेजा मेरे अभी तक समझ नहीं आ रही। मिडल मिडफील्डर जो आज रहने वाला है वो है B in man. B in man या तो प्रॉपर फ्लॉप जाएगा या गोल ही मार देगा, क्योंकि इसने अभी तक सिर्फ दो मैचेस ही खेले थे। एक खेला था जमशेदपुर के खिलाफ, एक खेला था गाइस इसने हैदराबाद एफसी के खिलाफ। तो आज के मैच में दोबारा वापसी कर रहा है, बट आज के मैच में इसकी पोजीशन बहुत कीमती है। और आगे से बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की, N well six, N well six ने फर्स्ट मैच में ओडिशा को उनतीस नवंबर के मैच में दो गोल मारे थे, मतलब दो गोल, सोच के ही हैरानगी हो रही है। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की जो कि है डी मॉरिक्यू। डी मॉरिक्यू का अगर हम उस वक्त का मैच देखें तो इसने भी जमशेदपुर को दो गोल मारे थे, बट सबसे खास बात की क्या थी, ये उस वक्त था सब्स्टिट्यूट, और आज के मैच में ये प्लेइंग इलेवन में है। ये दोनों प्लेयर आज जीएल में रॉक करने वाले हैं। कॉम्बिनेशन इनका बनाओ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन का। और आज के प्लेयर, आज के मैच में प्लेयर खेलने वाला जिसका नाम है जॉन विट्जगेल्ड। पिछले मैच में इसने बिना गोल बिना असिस्ट के पचपन पॉइंट दिए, पर इसकी मेरे को खास क्या बात लगी, एक ये नब्बे मिनट पूरा खेल गया, मतलब पहला स्ट्रेट फॉरवर्ड मैंने ऐसे देखा है बिना गोल के नब्बे मिनट पूरा। ये देखो हैरानगी की बात है ये भी, और ये मेन प्लेयर है, आज गोल कर सकता है। आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन ने कहा मॉरिक्यू एंड वाइस कैप्टन ईज। चाहते हो तो रिस्क लेना चाहते हो then you can go with N well six. तो ये रही मेरी टीम गाइस, मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय, आपका दिन शुभ रहे।